कल मोदी जी रो पड़े थे इंटरव्यू के दौरान, कह रहे हैं कि पहले तो मैंने फ्लो में ऐसे ही बोल दिया था कि गंगा मैया ने बुलाया है, लेकिन अब तो लगता है गंगा मैया ने मुझे गोद लिया है।
ओ हो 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 बलिहारी जाऊं मैं भाई, इतना झूठ कौन झेल सकता है? एक ही टैलेंट है उनके पास सबसे बड़ा, कि वो झूठ सबसे अच्छा बोलते हैं दुनिया। जिस दिन मोदी जी सच बोलना शुरू कर देंगे या जिस दिन झूठ बोलना बंद कर देंगे, उस दिन तो हम लोग सार्वजनिक जीवन छोड़ देंगे। तो मोदी जी एकदम सबको बराबर की दृष्टि से देखते हैं, चाहे वो कोई भी हो, भ्रष्टाचारी होना चाहिए। अगर मुसलमान उन्हें बेहतरीन भ्रष्टाचारी मिल गया ना, सबसे पहले प्रेफरेंस उसे देंगे। माइक्रोस्कोप से या टेलीस्कोप से ढूंढ के लाएंगे पूरी दुनिया से जितने बेईमान लोग हों, पूरी दुनिया से भ्रष्टाचारियों को ढूंढते हैं, ये व्यभिचारियों को ढूंढते हैं, उनको ढूंढ ढूंढ के अपनी तरफ लाते हैं। भारत में देख लीजिए, शंभू जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो पार्लियामेंट में जाके, वो सड़कों पे जाके खून पसीना बहा के पत्रकारिता किया है, किए हैं। ऐसे ही लोगों की जरूरत पार्लियामेंट में भी है जो खून पसीना बहा के भी ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चाहिए। वैसे शंभू जी भी एक ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट साबित होंगे अगर वो जीतते हैं।
नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं National Dastak। देश में चुनावी माहौल है, सियासी गलियारों में सरगर्मियां लगातार बढ़ी हुई हैं। कल प्रधानमंत्री मोदी ने लगातार कई इंटरव्यू दिए और इस मुद्दे पर तमाम जो बातें रही उस मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए जो शख्स हैं उनको आप बेहद अच्छे से जानते हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया हो या सोशल सोशल मीडिया हो, हर जगह इन्होंने अपना पर्चा लहराया है, अपने अपना जलवा कायम किया है और वो शख्स हैं महमूद प्राचा। सर, क्या कहेंगे? पहला तो सवाल यह है, आप कहते हैं मोदी जी डरते हैं मीडिया वालों से, बाइट नहीं देते, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते। कल के दिन उन्होंने कई मीडिया वालों को वो इंटरव्यू दिए हैं, कितने सारे सवालों का सामना किया उन्होंने।
आपको भी मोदी जी की तरह झूठ बोलने की आदत हो गई है। मैं तो यही कह सकता हूँ, इसके बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। किस मीडिया वाले को इंटरव्यू दिया है, एक का नाम बता।
आज तक, आज तक को दिया, न्यूज़ 18 को दिया,
मीडिया, मीडिया की बात हो रही है, प्रेस की बात हो रही है, फोर्थ पिलर की। बे, ये बेईमान लोग, क्रिमिनल्स की बात मत करें आप, मीडिया की बात करें।
नेशनल मीडिया है ये।
ये तो इनके वो हैं, एक तरीके से स्पोक्स पर्सन है। अपने ही पार्टी के आरएसएस के एक स्पोक्स पर्सन को इंटरव्यू थोड़ी होता है, वो तो उनकी गौरव गाथा है। गाने का एक बहाना था, एक स्टूडियो में एक वो कराया गया इंटरव्यू।
हम्म,
एक भी मीडिया को अगर दे दें तो हम लोग पूरे दुनिया से हाथ जोड़ के माफी मांगेंगे।
हम्म,
एक पत्रकार को, एक पत्रकार को मोदी जी एक इंटरव्यू देने का हौसला नहीं रखते हैं। ये इनको, इनको जो, जो उनके चाटुकार हैं, उनको तो इंटरव्यू देने के लिए क्या, वो तो बेकरार होंगे। बताइए आप, इस कितनों को दिया और क्या सवाल पूछे होंगे। कल मैंने तो खैर, मैं तो ये देखता नहीं हूँ जो टीवी है, क्या कल आम खाने के बारे में पूछा, आम कैसे खाते हैं या संतरा कैसे खाते हैं या केला कैसे खाते हैं?
ये पूछा था किसी ने या नहीं? फिर क्या इंटरव्यू हुआ होगा अगर यही नहीं पूछा आम कैसे खाते हैं, आप पानी कैसे पीते हैं, सिप ले लेके पानी पीते हैं, स्ट्रॉ से पानी पीते हैं, ये पूछा था किसी ने?
नहीं है।
तो फिर क्या इंटरव्यू हुआ वो? भाई तो इंटरव्यू ना हुआ फिर। क्या किसी ने पूछा चाइना को 4000 किलोमीटर जगह दे दी मोदी जी? किसी ने पूछा ये क्यों दे दी? सुब्रमण्यम स्वामी जी कहते हैं आप चाइना से डरते हो, क्या आप क्यों डरते हो चाइना से? किसी ने पूछा ये? तो वो पत्रकार थे क्या? चाटुकार थे, और पता नहीं क्या क्या चाटुकार भी अलग अलग तरह के होते हैं, विभिन्न प्रकार के चाटुकार भी होते हैं। कोई किसी जगह को चाटने वाले को चाटुकार कहते हैं ना, अलग अलग लोगों की अलग अलग इंटरेस्ट होते हैं, कोई कुछ चाटना चाहता है, कोई कुछ चाटना चाहता है, ये सब तो चाटुकार थे। सवाल यह है कि आप लोगों को इन चाटुकार का इंटरव्यू इंटरव्यू लेना चाहिए कि आपका इंटरेस्ट किस किस वस्तु को चाटने का आपका इंटरेस्ट है, ये आपको लेने चाहिए इंटरव्यू इनसे।
कल मोदी जी रो पड़े थे इंटरव्यू के दौरान, कह रहे हैं कि पहले तो मैंने फ्लो में ऐसे ही बोल दिया था कि गंगा मैया ने बुलाया है, लेकिन अब तो लगता है गंगा मैया ने मुझे गोद लिया है। रो गए थे बताते बताते, कह रहे हैं कि मेरे से कोई गलती ना हो जाए इस बात को लेकर डरता हूँ।
ओ हो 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 हो, बलिहारी जाऊं मैं, माँ इनकी बलिहारी जाती होगी। और माता जी, अब देखिए मैं तो खैर ये ऐसी कोई भी बातें करता नहीं, लेकिन लोग मोदी जी पे ये झूठा इल्जाम लगाते हैं कि वो अपने परिवार वालों को अपने साथ नहीं रखते। माता जी तक को उन्होंने इतनी एज में भी अपने साथ नहीं रखा, ये झूठे इल्जाम है सारे। उनकी माता जी तैयार ही नहीं होती होंगी उनके साथ रहने के लिए। भाई इतना झूठ कौन झेल सकता है? मोदी जी की माता जी भी उनका झूठ नहीं झेल पाई होंगी, नहीं झेल सकती होंगी, इसीलिए जो उनके साथ नहीं रहती होंगी। मेरा तो ये मानना है, कौन झेलेगा इतना झूठ? गंगा पूरी दुनिया जानती है। मोदी जी जब आए थे तो कम उसमें कूड़ा कचरा कम था, मोदी जी के आने के बाद कई गुना बढ़ गया है। और नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा देखो आप कैसे आंसू निकालने की एक कला होती है, पता है आपको? जो ये जो फिल्मों में आप काम, किसी आपने फिल्म एक्टर का या डायरेक्टर का इंटरव्यू लेंगे ना, वो बताते हैं ग्लिसरीन डाला जाता है आंखों में, ग्लिसरीन डाल के फिर आंसू निकलते हैं। तो ये ग्लिसरीन वाले आंसू बहाने के लिए तो मेरे ख्याल से नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा भी फेल हो जाएगा। और मोदी जी अगर कभी रिटायर हों तो उनको नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में प्रिंसिपल बनना चाहिए, प्रिंसिपल एमिरेटस बनना चाहिए, परमानेंट। इनसे अच्छी एक्टिंग कोई किसी को नहीं सिखाने देगा। और मैं ये समझता हूँ कि जितने भी हमारे बड़े बड़े एक्टर्स हैं ना, अक्षय कुमार जी और ये सब, इस बात से सबसे, और ख़ास तौर पे अमिताभ बच्चन साहब, क्योंकि उसी एज ब्रैकेट में आते हैं ना दोनों, तो वो सबसे ज़्यादा डरते हैं इनसे कि कहीं ये प्रधानमंत्री का पद छोड़ के कहीं इस लाइन में आ गए तो अमिताभ बच्चन जी को तो रोल मिलने बंद हो जाएंगे, सारे रोल मोदी जी मोनोपोलाइज कर लेंगे। हर रोल में अमिताभ बच्चन की जगह मोदी जी आ जाएंगे, क्योंकि उनसे बड़े अच्छे एक्टर हैं, उनसे ज्यादा इनके मेकअप पे पैसे खर्च होते हैं, उनसे ज्यादा ड्रेस पे अपने पैसे खर्च करते हैं। तो अमिताभ बच्चन इस देश में मोदी जी से सबसे ज्यादा डरते हैं, ऐसा मेरा दावा है।
मोदी जी मल्टी टैलेंटेड है मतलब।
नहीं नहीं, मल्टी टैलेंटेड नहीं है, एक ही टैलेंट है उनके पास सबसे बड़ा, कि वो झूठ सबसे अच्छा बोलते हैं दुनिया में।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
इसीलिए तो कह रहा हूं एक्टिंग सबसे अच्छी करते हैं दुनिया में। अमिताभ बच्चन जी क्यों डरेंगे? अमिताभ बच्चन जी भी तो एक्टिंग करते हैं ना, हर चीज की एक्टिंग। कभी तेल बेचने निकल जाते हैं, कभी कुछ करते हैं, सब चीजों की एक्टिंग करते हैं कि ये अच्छा है, ये खाओ तो ये अच्छा है, मतलब वो भी झूठ बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कोई टेस्ट किया है किसी तेल को या जिस भी जिस भी चीज को वो बेचते हैं, एडवर्टीजमेंट करते हैं, कभी टेस्ट करते हैं? अमिताभ बच्चन साहब नहीं करते। उसी प्रकार से मोदी जी ने ये जो वैक्सीन के ऊपर फोटो चिपकवाई थी अपनी, हर जगह बताया था, कभी टेस्ट किया था कि अच्छी है या बुरी है?
फोटो तो दिख, दिखाई थी, अपलोड की थी कि मैं भी वैक्सीन लगा रहा हूँ, आप भी लगवाइए।
मैं वही तो मैं मैं वही तो कह रहा हूँ, टेस्ट किया था।
हम्म।
टेस्ट किया होता तो क्या फिर जानबूझ के इतनी खतरनाक वैक्सीन पूरे देश को लगवाई थी? उसी प्रकार से अमिताभ बच्चन जैसे जो जिस भी प्रोडक्ट की एडवर्टीजमेंट करते हैं ना, वो कभी उसको अपने ऊपर नहीं आजमाते हैं। वैसे ही मोदी जी हैं, तो इसीलिए अमिताभ बच्चन साहब मोदी जी से डरते हैं।
हम्म।
अब जैसे ये बताइए, किसका किसका एडवर्टीजमेंट नहीं किया इन्होंने? इन्होंने तो जैक मा की एक कंपनी है जो फोन पे पैसे पैसे देने की ना, क्या क्या बोलते हैं उसे, ये जो PATM, PATM की एडवर्टीजमेंट की इन्होंने, और पेटीएम तो इस देश में चोरी कर रहा था।
जी। हम्म। PATM.
तो ये तो किसी की भी एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं ना, जहां से फायदा मिलेगा अमिताभ बच्चन साहब किसी की भी एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं। वैसे ही हमारे मोदी जी हैं, फायदा तो इस वक्त चाइनीज और पाकिस्तानी कंपनीज दे रही हैं, तो इसीलिए उनको देखिए एटी ट्वेंटी का हमारा जो ट्रेड डेफिसिट होता है चाइना से, क्यों होता है वो आप पता लगा है ना इलेक्टोरल बॉन्ड्स में कि चाइना की जो फ्रंट कंपनीज हैं उनको गुजराती बिजनेसमैन जो इनके दोस्त हैं, ये अडानी, अंबानी, यूसुफ लुलू जैसे, इनके साथ मिलके पाकिस्तानी कंपनियों से पैसे लिए, उनका भला किया, चाइनीज कंपनीज के फ्रंट कंपनी से पैसे लिए, उनका भला किया। पैसे मिलने चाहिए, पैसे की कोई जगह नहीं छोड़नी है हमने, सब जगहें उन्होंने लेनी है, मोदी जी ने कब्जा करना है सब जगह पैसे जहां से मिलते।
हम्म। मोदी जी के लिए एक और बड़ी बात कही जाती है कि वो सिर्फ हिंदू मुसलमान करते हैं और कुछ बात नहीं करते, जबकि वो कह रहे हैं कि सिर्फ बदनाम करने का षड्यंत्र है और कुछ नहीं। जिस दिन मैंने हिंदू मुसलमान किया, सार्वजनिक जीवन जीने के योग्य नहीं रहूंगा। मेरा तो घर भी, अ, मेरे घर के आसपास भी मुस्लिम रहे हैं। ईद के दिन मेरे घर खाना नहीं बनता था क्योंकि मुस्लिम पड़ोसी जो थे वो हमारे घर खाना दे जाते थे। मैं ऐसा कभी कर ही नहीं सकता, मैं बोल ही नहीं सकता।
देखिए, जिस दिन मोदी जी सच बोलना शुरू कर देंगे या जिस दिन झूठ बोलना बंद कर देंगे, उस दिन तो हम लोग सार्वजनिक जीवन छोड़ देंगे।
हम्म।
जिस दिन वो झूठ बोलना बंद कर दें, तो इसका तो मैं यही जवाब दे सकता हूं। वो दिन भी आएगा कभी जो एक पूरा 24 घंटे
हम्म।
ये मोदी जी झूठ बोलना बंद कर दें, तो मैं तो कम से कम सार्वजनिक जीवन छोड़ दूंगा। सिर्फ एक दिन झूठ बोलना बंद कर दें 24 घंटे। एक अंग्रेजी में फिल्म भी आई थी लायर लायर,
संकल्प लिया है। हाँ, हाँ।
तो उसमें भी यही था, एक बच्चा था जो उनके पिताजी जो थे वो झूठ बोलते थे, वकील थे वो, तो उसने एक दिन विश की थी, वो मैं चाहूँगा आपकी जनता भी देखे, और उसकी एक हिंदी वर्जन भी बना था।
हम्म। जी।
तो वो बच्चा विश करता है अपने बर्थडे विश, तो उसके पिताजी जो वकील होते हैं जिम कैरी साहब, वो झूठ बोलने लायक नहीं रह जाते। तो उनकी ज़िंदगी जो है एकदम बिल्कुल हराम हो गई थी उनके लिए, जिम कैरी साहब की। तो मोदी जी का भी वही हाल है, एक दिन 24 घंटे अगर ये झूठ ना बोलें तो हम सब सार्वजनिक अपनी, मैं तो कम से कम अपना जितना भी मैं पब्लिक में अपीयर होता हूँ मैं बंद कर दूंगा, बिल्कुल सार्वजनिक जीवन से संन्यास ले लूंगा, एक 24 घंटे सिर्फ। लेकिन उस 24 घंटे में जिस दिन मोदी जी सच बोलने लगेंगे, लेकिन उनको बोलना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि वो कंबल ओढ़ के घर में बैठ जाएं फिर सामने ना आए किसी के।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस दिन देश की सभी समस्याओं का हल हो जाएगा, क्योंकि उस दिन मोदी जी सच बोलेंगे कि हाँ चाइना से डर के मैंने 4000 किलोमीटर जगह दे दी, हाँ मैंने अग्निवीर जो है देश की सेना को कमजोर करने के लिए बनाया था, हाँ मैंने देश का सारा पैसा बैंकों से लूट के अडानी अंबानी यूसुफ लुलू टाइप लोगों को दे दिया। तो एक बात और मैं हासिल, ये बात मैं आप बिल्कुल नहीं मानता हूँ, मोदी जी एकदम सबको बराबर की दृष्टि से देखते हैं, चाहे वो कोई भी हो, भ्रष्टाचारी होना चाहिए।
हम्म।
अगर मुसलमान उन्हें बेहतरीन भ्रष्टाचारी मिल गया ना, सबसे पहले प्रेफरेंस उसे देंगे।
हम्म।
जैसे यूसुफ लुलू है, आजकल उनके बहुत प्रिय हैं तो मुसलमान, लेकिन भ्रष्टाचारी हैं, बेईमान बहुत बड़े हैं, वो दुनिया भर के बुरे काम कर सकते हैं। तो मोदी जी उन्हें ढूंढ के, माइक्रोस्कोप से या टेलीस्कोप से ढूंढ के लाएंगे पूरी दुनिया से जितने बेईमान लोग होंगे, किसी भी धर्म, किसी भी कास्ट, किसी भी रीजन, किसी भी जबान को बोलने वाले, पूरी दुनिया से भ्रष्टाचारियों को ढूंढते हैं, ये ये व्यभिचारियों को ढूंढते हैं, उनको ढूंढ ढूंढ के अपनी तरफ लाते हैं। भारत में देख लीजिए, जो जो व्यक्ति करप्ट में, भ्रष्टाचार में, करप्शन में लिप्त है, उनको पकड़ पकड़ के दूसरी पार्टियों से अपने पास नहीं लाए। तो बिल्कुल बिल्कुल मुसलमानों से बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन वो पहली क्वालिटी होनी चाहिए, बाद में कोई मुसलमान हो या कुछ और हो, भ्रष्टाचारी व्यभिचारी होना चाहिए, फिर मोदी जी को पसंद आ जाएगा, कोई भी हो।
हम्म। बड़ा आरोप लगता है उन पर कि हिंदू मुसलमान करके देश की सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करते हैं। वो कह रहे हैं कि जब तक मैं जिंदा हूं इस देश को हिंदू मुसलमान में बंटने नहीं दूंगा, ये मेरा संकल्प है।
वो ये कह रहे हैं जब तक मैं जिंदा हूं, थोड़ा उनको समझना चाहिए, किसी और को जरूरत ही नहीं पड़ेगी बंटवाने की हिंदू मुसलमान में, मैं ही सारा काम कर दूंगा अकेला, किसी को जरूरत ही नहीं पड़ेगी, मैं ही सारा काम कर दूंगा। और ये सन 2002 से वो करते ही आ रहे हैं।
तो वो किसी और के लिए ये काम नहीं छोड़ना चाहते, उनका प्रिय काम है। क्योंकि और उसमें भी आप ये देखिए कि अब जैसे कोई जो लालची व्यक्ति होता है ना, वो ये कहता है कि भाई ये जो सारा का सारा काम है मैं ही करूंगा।
हम्म।
जैसे अच्छा कोई पकवान आ गया, मैं ही खाऊंगा सारा। अब इस काम को करके देश भले ही कमजोर हो रहा है, आरएसएस का जो थीम है जिसको उन्होंने जिना के साथ मिलके, आरएसएस जिना एक ही चीज थे, मतलब जिना जो थे आरएसएस के एजेंट ही थे एक तरह से, और उनके उस समय जो जो हिंदू संगठन थे सारे बहुत घनिष्ठ संबंध थे ना जिना के, तो देश के टुकड़े करवाए धर्म के नाम पे आरएसएस की पॉलिसी कब से है? तो अब ये कह रहे हैं कि बारह बाकी सारे आरएसएस के कार्यकर्ताओं को पीछे करके ये सारा काम बंटवाने का देश को धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे मैं ही करूंगा, किसी और को नहीं करने दूंगा। आप उनकी बात को समझते नहीं है ठीक से, मैं उनकी मन मनोस्थिति है ना अच्छे से समझता हूँ। किसी और को नहीं करने देंगे ये काम, सारा काम खुद ही कर देंगे।
तो वो बट तो बंटवाने की बात कर रहे हैं।
हाँ, हिंदू मुसलमान में बंटवाने का काम किसी और की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, मोदी जी ही सारा काम कर देंगे, तो किसी और की क्या जरूरत पड़नी है फिर?
हाँ।
किसी और को नहीं करने देंगे, वो खुद ही करेंगे।
एक आखिरी सवाल पूछूंगी, शंभू कुमार सिंह के लिए क्या कहेंगे? अभी तो उनके माता जी की तबीयत खराब है, उस पर भी तमाम लोग जो है अलग-अलग तरीके की बातें बना रहे हैं, वैशाली से वो चुनाव लड़ रहे हैं, क्या कहेंगे उनके लिए?
देखिए, मैं तो यही कहूंगा कि किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में हमारे देश में ऐसे लोगों को जिनका संघर्ष हो उनको चुना जाना चाहिए। पहले तो जो ये पॉलिटिकल पार्टीज हैं बड़ी बड़ी, मेरे ख्याल से जो बिहार की बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको शंभू जी जैसे व्यक्ति या जो हमारे दूसरे भी वर्कर्स हैं उनको टिकट देना चाहिए था। लेकिन अगर नहीं भी दिया तो मैं यही कहूँगा कि शंभू जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो पार्लियामेंट में जाके पार्लियामेंट में मजबूती से आवाज़ उठाएंगे। उन्होंने ना सिर्फ काम किया है, मतलब ये काम नहीं किया कि एसी कमरों में बैठ के, जैसे हमारे बहुत सारे सो कॉल्ड जो टीवी चैनल से हटके भी पत्रकार हैं वो एसी कमरों में बैठ के पत्रकारी करते करते हैं, वो सड़कों पे जाके खून पसीना बहा के पत्रकारिता किया है, किए हैं। ऐसे ही लोगों की ज़रूरत पार्लियामेंट में भी है जो खून पसीना बहा के भी जनता की आवाज़ उठाए। नहीं सिर्फ आवाज़ उठाना काम नहीं होता मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, जनता के जो कार्य हैं, जनता की जो हक है वो उसको दिलवाएं। ये हमारे देश में बहुत बड़ी भ्रांति है कि हम लोग ये कहते हैं कि आवाज़ उठानी है। आवाज़ उठाने के लिए तो बहुत सारे लोग हैं, आवाज़ तो झूठी भी उठा सकता है, आवाज़ तो ड्रामा करके मोदी जी भी बहुत बार बहुत सारी आवाज़ें उठाते हैं। जो व्यक्ति अधिकार दिलवाने के लिए खून पसीना बहा दे, ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चाहिए। वैसे शंभू जी भी एक ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट साबित होंगे अगर वो जीतते हैं।
उनके चाहने वाले तो बहुत हैं, लेकिन कुछ एक ऐसे लोग भी हैं जो उन्हें जातिवादी कहते हैं कि जातिवादी है ये, आपस में लोगों को भड़काते हैं, फोड़ते हैं, उस पर क्या कहेंगे?
नहीं, वो ये कहते हैं कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी।
हम्म।
अब ये कहने पे कोई किसी को जातिवादी कहे या कुछ और कहे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
ये बात तो बाबा साहब ने कही है, आर्टिकल 14 बनाया है, एक वोट का अधिकार सबको बराबर का दिया है, तो उसका मतलब यही है ना, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। अब अगर ये कहना पाप है, कुछ लोगों की नज़र में ये कहना गुनाह है कि भाई शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब जो है देश में सबसे ज़्यादा ज़रूरत उनको है, उनका हक अधिकार सबसे ज़्यादा मारा गया है, तो किसी का अगर देश की संपदाओं पे पहला हक है तो शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के लोगों का। ये कहना अगर जातिवाद फैलाना है तो हम लोग जातिवादी हैं, हम फैलाएंगे, लेकिन शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को इस देश की संपदाओं पे पहला हक उनका है और वो हम उन्हें दिलवाएंगे। जैसे ही हम सत्ता में आते हैं, जैसे ही जैसे जैसे हमारी ताकत बनेगी बढ़ेगी, वैसे वैसे अधिकार शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को ज्यादा दिलवाएंगे, अडानी अंबानी से पहले दिलवाएंगे। हम ये बात इंश्योर करेंगे। अगर हम जातिवादी हैं तो हैं, लेकिन अडानी अंबानी यूसुफ लुलू जैसे लोगों को इस देश की संपदाओं पे आखिरी हक है, ये हम करके दिखाएंगे। जब सब लोग, सब लोगों के पास अपना खुशहाली का जीवन हो जाएगा, जब ही इस देश की संपदाओं को हाथ लगाने देंगे अडानी अंबानी यूसुफ लुलू जैसे लोगों को, क्योंकि उनका हक आखिरी है और जो उन्होंने चुराया है वो लेके शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को सबसे पहले दिलवाएंगे। अब अगर हम जातिवादी हैं तो हैं ही।
बिल्कुल, तो देश में सियासी जंग चल रहा है और माहौल बेहद गर्म है और आने वाले समय में दिल्ली में भी चुनाव होने वाला है और अब तो 400 पार के नैरेटिव बनाए गए हैं। 25 मई को भाजपा गई, ये तमाम चीजें हैं और इन सारी बातों पर तमाम सवाल पूछे हमने, सर ने जवाब दिए हैं। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरामैन ASHISH के साथ BEAUTY GIRI, National Dastak।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।